धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. उत्तर प्रदेश में 2022 का चुनाव जीतने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने आदित्यनाथ योगी को अपना चेहरा बना दिया है, या वो खुद बन गए हैं क्योंकि भाजपा की उनके सामने नहीं चली है। विस्तार से तमाम चीज़ें आपके सामने रखने जा रहा हूं, लेकिन सबसे पहले मुझे लगता है एक लाइन आपके सामने रखना ज़्यादा बेहतर होगा। लाइन इसलिए कह रहा हूं क्योंकि गाना यहां प्ले नहीं कर सकते हैं। 2022 में भारतीय जनता पार्टी की ओर से गाना लॉन्च किया गया है आदित्यनाथ योगी को लेकर। योगी में है दम, काम ज़्यादा बातें कम, ये गाना जो है जगह जगह बजाया जा रहा है और आपको विधानसभा चुनाव में भी बजते हुए दिखाई दे सकता है। लेकिन इस गाने के जो शब्द हैं वो लगता है आम लोगों से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के आला कमान पे लागू होते हैं, यानी कि जेपी Nadda पे लागू होते हैं, अमित Shah पे लागू होते हैं, नरेंद्र Modi पे लागू होते हैं। आदित्यनाथ योगी के दम के आगे उनकी चल नहीं पा रही है। आदित्यनाथ योगी उनके सामने इतने दमदार कैसे बन गए हैं, ये एक सवाल पैदा होता है। एक सवाल पैदा ये होता है कि आखिर हाई कमान यानी कि नरेंद्र Modi, अमित Shah, जेपी Nadda आदित्यनाथ योगी के सामने इतने बेबस क्यों नजर आ रहे हैं या क्यों हो गए हैं, और वो क्या चीजें हैं जो दिखा रही हैं और बता रही हैं कि आदित्यनाथ योगी के सामने नरेंद्र Modi, जेपी Nadda और अमित Shah bebas हैं और आदित्यनाथ योगी दमदार दिखाई दे रहे हैं। खबर को दो हिस्से में आपके सामने रखने जा रहा हूं क्योंकि ये सवाल पैदा हुआ है हाल फिलहाल के मंत्रिमंडल विस्तार के बाद। देखिए, आप लोग जानते हैं इस साल के शुरू से डंका बजना शुरू हुआ था कि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाएगा। उसी बीच एक खबर आपके सामने आई होगी कि ए के शर्मा, जो पूर्व आईएएस है, गुजरात से लेकर दिल्ली तक यानी कि प्रधानमंत्री बनने तक नरेंद्र Modi के साथ रहे, उन्होंने समय से पहले अपना रिटायरमेंट ले लिया और भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली और उसके बाद उनको डिप्टी सीएम बनाया जा सकता है। लेकिन जो परसों मंत्रिमंडल विस्तार हुआ जिसमें एक कैबिनेट और छह राज्य मंत्री बनाए गए हैं, उसमें उनका नाम नहीं है। यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi का इतना करीबी एक अधिकारी आदित्यनाथ योगी ने उसको मंत्रिमंडल में शामिल नहीं होने दिया। कुछ दिन पहले उसको एमएलसी बना दिया गया, बंगला भी आदित्यनाथ योगी के बगल में चार कालिदास मार्ग दे दिया गया, लेकिन मंत्री नहीं बनाया गया। एमएलसी बनाए जाने के बाद पार्टी का प्रदेश उपाध्यक्ष भी बना दिया गया, लेकिन मंत्री नहीं बनाया गया। अब दूसरा शख्स देखिए, संजय निषाद, आप जानते ही हैं निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। इनकी पूछ नरेंद्र Modi के दरबार में, इनकी पूछ अमित Shah के दरबार में, इनकी पूछ जो है जेपी Nadda के दरबार में। आप तमाम चीज़ें देख सकते हैं। दिल्ली जाते हैं, दिल्ली के बड़े-बड़े जो सबसे बड़े नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो इनको एंटरटेन करते हैं, इनसे बात करते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में आदित्यनाथ योगी कभी मिलने के लिए सामने नहीं देते हैं और आदित्यनाथ योगी कभी भाव नहीं देते। इनको आश्वासन दिया गया था कि इनको मंत्री बनाया जाएगा, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, इनको भी मंत्री नहीं बनाया गया, सिर्फ एमएलसी बना दिया गया। तो इसी से सवाल पैदा हुआ कि आदित्यनाथ योगी के सामने क्या भारतीय जनता पार्टी का आला कमान bebas है? क्यों bebas है वो आखिर में आपको बताऊंगा, लेकिन कुछ चीजों पर और गौर कर लीजिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि हाईकमान कितना ताकतवर है और आदित्यनाथ योगी के सामने वाकई में bebas नजर आ रहा है। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, नरेंद्र Modi ने अपने कैबिनेट का रिशफल किया और एक झटके में तेरह मंत्रियों को, जिसमें रविशंकर प्रसाद, जिसमें प्रकाश जावड़ेकर, जिसमें डॉक्टर हर्षवर्धन, बड़े कद्दावर नेता थे, निकाल के बाहर कर दिया, कोई चूं तक नहीं बोल पाया। इसके अलावा कैबिनेट का रिशफल किया गया उत्तराखंड में, अप्रैल में पहली बार मुख्यमंत्री बन रहा गया, यानी कि त्रिवेंद्र सिंह रावत को हटा के तीरथ सिंह रावत को लाया गया, फिर चार महीने तक भी वो नहीं चल पाए, उनको हटा के पुष्कर सिंह धामी जो वर्तमान में सीएम है उनको लाया गया। हालांकि यहाँ पे मंत्री नहीं बदले गए, ग्यारह मंत्री जो चले आ रहे थे वही ग्यारह मंत्री टोटल कुल मिला के रहे। लेकिन बड़ा सवाल ये कि चार चार महीने के भीतर तीन तीन मुख्यमंत्री बदल दिए। इसके अलावा कर्नाटक को देखिए, कर्नाटक में बी एस येदियुरप्पा, जिनके दम पे सत्ता हथियाई थी, ऑपरेशन ब्लैक कमालर, पता नहीं कौन कौन सा ऑपरेशन लोटस और ये सब चीज़ें चला के उनको हटा दिया गया एक झटके में, और उनके स्थान पर बसवराज बोम्मई को सीएम बना दिया गया। यही नहीं, और बी एस येदियुरप्पा की कैबिनेट में रहे सात मंत्रियों को एक झटके में बाहर कर दिया। जानते हैं इसमें सबसे अहम नाम किसका था? जगदीश शेट्टार का, जो पूर्व मुख्यमंत्री थे। यानी कि यहां सात मंत्रियों को एक झटके में बाहर कर दिया, मुख्यमंत्री बदल दिया। लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई देता है। अब आप ये देखिए गुजरात में क्या किया, गुजरात में विजय रूपाणी को हटा दिया। विजय रूपाणी जबकि जैन कम्युनिटी से आते हैं और जैन कम्युनिटी जानते हैं आप, अमित Shah वाली कम्युनिटी है, उनको एक झटके में हटा दिया। उनके स्थान पर भूपेंद्र भाई रजनीकांत पटेल को मुख्यमंत्री बना दिया और पूरी कैबिनेट का रिशफल कर दिया। चौबीस के चौबीस पुराने मंत्रियों को हटा के और यहाँ पे नए मंत्री बैठा दिए। अब वापस चलते हैं उत्तर प्रदेश के रिशफल पे। उत्तर प्रदेश में तिरपन मंत्री हुआ करते थे अभी तक, अब साठ हो गए हैं और चार सौ तीन के आंकड़ों के मुताबिक पंद्रह फीसद जो लगता है उसके हिसाब से साठ ही मंत्री हो सकते हैं, लेकिन एक भी मंत्री को नहीं हटाया जा सका। आप सोचिए, गुजरात में पूरी कैबिनेट बदल दे रहे हैं, कर्नाटक में जो है मुख्यमंत्री बदल दे रहे हैं, सात मंत्री बदल दे रहे हैं, उत्तराखंड में तीन तीन महीने के अंदर चार चार मंत्री बद, मुख्यमंत्री बदल दे रहे हैं, लेकिन यहां पर ना मुख्यमंत्री को बदल पा रहे हैं, ना किसी मंत्री को बदल पा रहे हैं, और अपने चहेतों को मंत्री भी नहीं बना पा रहे हैं। तो क्या वाकई में आदित्यनाथ योगी दमदार हैं? ये कहना कुछ गलत होगा। इसके अलावा कुछ और तस्वीरों पर गौर कर लीजिए। कुछ दिन पहले आपने देखा होगा आदित्यनाथ योगी का जन्मदिन था, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने उनको जन्मदिन की मुबारकबाद नहीं दी थी। उसके बाद चर्चा चली कि आदित्यनाथ योगी और नरेंद्र Modi के बीच में दूरियां बढ़ रही हैं, वो इनको हटाया जा सकता है। लाख घोड़े दौड़ाए गए। आरएसएस के लोग उत्तर प्रदेश के लखनऊ में बैठ बैठ के पंचायतें करने लगे, मतलब अपने मंत्रियों के साथ मीटिंग जिसे कहते हैं वो करने लगे, बैठकें करने लगे, आदित्यनाथ योगी को नहीं हिला पाए। इसके अलावा दूसरी तस्वीर आपने देखी होगी, केशव प्रसाद मौर्य ने एक तरीके का बिगुल बजा दिया, उन्होंने कह दिया, उन्हीं के सुर में सुर मिलाते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी कह दिया कि भैया अगला मुख्यमंत्री कौन होगा ये बाद में तय होगा, असम की तरह चुनाव लड़ा जाएगा, क्योंकि असम में भी सर्बानंद सोनोवाल के मुख्यमंत्री रहते हुए ये क्लियर नहीं किया गया था कि दो हज़ार इक्कीस में मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, क्योंकि हिमंत बिस्वा शर्मा भी पूरी दम तरीके से दमदार तरीके से चुनाव लड़ रहे थे और बाद में हिमंत बिस्वा सरमा को वहां की कमान सौंप दी गई। तो यहाँ केशव प्रसाद मौर्य ने अपनी आवाज़ बुलंद की, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य के सुर भी डाउन कर दिए गए। तो यही सारे सवाल पैदा होते हैं कि आखिर इतना दमदार दिखने वाला हाईकमान आदित्यनाथ योगी के सामने क्यों बेबस है। अब खबर के दूसरे हिस्से की तरफ आपको लेके चलते हैं। देखिए, यहाँ कुछ चीज़ों पर गौर कर लेते हैं और उन चीज़ों पर जब आप गौर करेंगे तो दो चीज़ें आपके सामने आएगी। सबसे पहले आदित्यनाथ योगी की जो है व्यक्तित्व आइए, वो गोरखधाम पीठ के महंत हैं और एक भगवाधारी हैं, यानी कि साधु की भूमिका में। तो सिर्फ वो एक नेता नहीं है, धार्मिक इमेज भी अपनी रखते हैं और अपनी धार्मिक इमेज के और राजनीतिक इमेज के साथ साथ वो अपने एक जिद्दी व्यवहार के लिए भी जाने जाते हैं, पूरी दुनिया उनको जानती है। 2012 में भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उत्तर प्रदेश में विधानसभा का चुनाव लड़ रहे थे, उनके सामने हिंदू रक्ष हिंदू युवा वाहिनी जो इनका अपना संगठन है उसके दम पर इन्होंने बहुत सारे प्रत्याशी मैदान में उतार दिए थे। तो भाजपा जानती है कि अगर इनको इस वक्त हटाने की कोशिश की गई तो ये अपने साथ बहुत सारे लोगों को लेकर निकल सकते हैं। और उत्तर प्रदेश में अगर पार्टी टूट गई, जहां से खुद प्रधानमंत्री आता है, जहां से खुद रक्षा मंत्री आता है, जहां से खुद राष्ट्रपति आता है, तो ऐसे में अगर भारतीय जनता पार्टी यहां पर टूट गई तो फिर देश के अंदर किस स्थिति से दूसरे राज्यों के अंदर जाके चुनाव प्रचार करेंगे या किस मुँह से लेके बात करेंगे। और आदित्यनाथ योगी के व्यवहार के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूँ। इसके अलावा आप दो हज़ार सत्रह में आ सकते हैं। दो हज़ार सत्रह में आदित्यनाथ योगी उत्तर प्रदेश के ना प्रदेश अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के, ना मुख्यमंत्री का चेहरा थे, लेकिन फिर भी उनको मुख्यमंत्री बनाया गया। जानते हैं मुख्यमंत्री बनाने में उनको आठ दिन लगे। उस वक्त आप गूगल करेंगे तो आपके सामने कुछ तस्वीरें निकल के आएंगी, जिसमें सबसे अहम नाम आपके सामने आएगा मनोज सिन्हा का, जो वर्तमान समय में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी कि उपराज्यपाल हैं। उनके बारे में मीडिया बता रहा था कि वो ठाकुर द्वारा मंदिर जा रहे हैं, उनको मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन आदित्यनाथ योगी ने बताया जाता है कि चौवन ठाकुर विधायक जब जीत के आए उनके दम पे सीधे तौर पे कह दिया कि अगर मुझे मुख्यमंत्री नहीं बनाया तो पार्टी में तोड़फोड़ हो जाएगी। और भारतीय जनता पार्टी का हाईकमान ये जानता है कि आदित्यनाथ योगी जो जिद्दी व्यवहार के आदमी है और वो ये सब कर सकते हैं और पार्टी में टूट फूट हो सकती है। इसलिए केशव प्रसाद मौर्य जो प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे, उनके चेहरे को आगे रख के ओबीसी वोट लिया गया था, उनको साइड किया गया और अगड़ी जाति से आने वाले आदित्यनाथ योगी को मुख्यमंत्री बनाया गया। इसके अलावा बहुत सारे मौकों पे आप देखेंगे कि आदित्यनाथ योगी अपनी एक इमेज बनाने में अलग तौर पे लगे रहते हैं। उनके जो समर्थक हैं वो कहते हैं कि अभी तो ये मुख्यमंत्री हैं, आने वाले टाइम में देश के प्रधानमंत्री होंगे, उनकी धार्मिक छवि के आधार पर। तो लग यही रहा है कि आदित्यनाथ योगी के सामने जो गुजरात के दो बड़े नेता हैं जिन्होंने पूरी बीजेपी पे इस वक्त कब्जा जमा रखा है, लोग ऐसा कहते हैं, अमित Shah और नरेंद्र Modi, उनकी उत्तराखंड के रहने वाले और उत्तर प्रदेश में सीएम बनकर बैठे हुए आदित्यनाथ योगी के सामने और जो खुद एक साधु की भूमिका में भी है, चल नहीं पा रही है। बहुत सारे पहलू और भी हैं जिन पे गौर किया जा सकता है, लेकिन कुल मिला के यही है, इन सब में सबसे ऊपर है आदित्यनाथ योगी की जिद और उनका व्यवहार। बीजेपी को लगता है दो मिनट में तोड़फोड़ हो जाएगी और उत्तर प्रदेश में अगर सब कुछ टूट फूट गया, धर्म भरम हो गया, तो फिर बाकी राज्यों में बचेगा क्या। यहाँ ये गाना क्या कहना कुछ गलत है कि सबसे ज़्यादा बीजेपी के हाईकमान पे लागू हो रहा है कि योगी में है दम, काम ज़्यादा बातें कम। तो वाकई में नहीं चल पा रही है योगी के सामने हाईकमान की। अब देखना होगा उत्तर प्रदेश की जो जनता है वो इस व्यवहार को कितना पसंद करती है। बने रहेगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।